MBA VK Singh की एनालिसिस। क्या nifty50 18800 जाएगा या 20800 जाएगा? जी दोस्तों, क्यों क्यों कल होगा फेल एनालिसिस MBA VK Singh की। चलिए जानते हैं कि कल का stockmarket क्या होगा, आपको इस वीडियो में ज़रूर मिल मिलेगा। nifty50, niftybank के लेवल किस प्राइस पर ख़रीदेंगे, किस पे प्राइस पर बेचेंगे, कहाँ पे होल्ड करके रखेंगे, आइए चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहले niftybank की बात कर लेते हैं। तो niftybank की खरीदारी कहाँ करना है, ये आपको तैंतालीस सात सौ बाईस जो ये बेस बना हुआ है, ये तैंतालीस सात सौ बाईस से नीचे की तरफ जा रहा है दोस्तों, और ये नीचे की तरफ जाने के लिए तैयारी कर चुका है, क्योंकि ये नहीं मानेगा, नहीं मानेगा, कह रहा है कि अभी हम और नीचे जाएंगे, नीचे जाएंगे, नीचे जाएंगे, और नीचे जा जा के देखिए कहाँ तक जाता है। चलिए तो खरीदारी करते हैं यहाँ पे तैंतालीस पाँच सौ सड़सठ रुपया अट्ठासी पैसे पे, दूसरा तैंतालीस चार सौ बारह पे, और तीसरी बार खरीदेंगे आपको तैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन पे। अगर ये बेस को तोड़ता है, ये, ये बेस को तोड़ता है तो ये है बाई प्राइस, बाइंग लेवल। और ये है आपको अगर किसी कारण से ऊपर की तरफ जाता है तो यहाँ पे सेल करेंगे, सेल करेंगे तो तैंतालीस आठ सौ सतहत्तर, चौवालीस बत्तीस और चौवालीस एक सौ सत्तासी। ये niftybank की बात हो गई दोस्तों। niftybank का आपको बात हो गई। अब nifty50 की बात कर लिया जाए तो nifty50 क्या कहता है कि ये बेस बना हुआ है उन्नीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन, और ये भी कह रहा है कि हम नीचे की तरफ खुलेंगे और उसके बाद हम खुलकर और नीचे नीचे जाएंगे, फिर देखेंगे कि क्या होता है। आपको दशहरे के दिन छुट्टी एक दिन है, और इस तो छुट्टी के एक दिन पहले मंगलवार को मार्केट, कल तो मार्केट हंड्रेड परसेंट गिरने वाला है, कितना गिरेगा वो भी हम आपको बता दें। चलिए तो nifty50 आपको बेस बना हुआ कितना उन्नीस पाँच सौ इक्यावन रुपया, और ये पहला आपको सपोर्ट है, यहाँ पे खरीदारी करेंगे उन्नीस पाँच सौ नौ, उन्नीस चार सौ छिहत्तर और उन्नीस चार सौ चौंतीस रुपया। अगर ऊपर की तरफ जाता है दोस्तों तो ऊपर की तरफ जाएगा तो उन्नीस पाँच सौ चौरासी, उन्नीस छः सौ छब्बीस और उन्नीस छः सौ उनसठ रुपया। ये हो गया nifty50 की बात। अब आइए दोस्तों कुछ ऐसे स्टॉक की मैं बात बता दूं जो आपको आने वाले समय में बहुत काम आएगा दोस्तों। State Bank of India, IRFC, और ये भी बताएंगे कि ये क्या है, आठ percent. S B S B I bank की बात करेंगे तो एस बी आई बैंक की ये आर ओ सी है, R O sorry R O E, R O E की बात यह एट पॉइंट एट परसेंट है। R R I R F C की बात करें तो बारह पॉइंट वन परसेंट है। और श्री राम ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे तो ये आपको तेरह point two percent R O E है, बहुत बढ़िया स्थिति में है, कोई बात नहीं है। बजाज होल्डिंग इन्वेस्टमेंट आपको टेन पॉइंट फाइव परसेंट है और H D F C bank तेरह पॉइंट नहीं है। सभी के सभी स्टॉक वेरी वैल्यूएबल स्टॉक है और इन सब स्टॉक में आपको ज़रूर बने रहा। H D F C bank की बात कर रही हैं, बजाज होल्डिंग की भी बात कर लिए, श्री राम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस की बात कर लिए। अब दोस्तों आपको बता दूं आर ई सी उनतीस पॉइंट कितना, देखिए ये बहुत बड़ा, बहुत ज़्यादा, ये है उनतीस point seven R E C. Power grid की बात करेंगे तो छियासठ पॉइंट सेवन परसेंट बहुत बड़ा ये, और ये पावर ग्रिड कोई मामूली तो नहीं। ओ एन जी सी की बात कर लें तो ओ एन जी सी बात करेंगे तो forty three point two percent आपको मिलेगा। कोल इंडिया फिफ्टी फिफ्टी थ्री पे ये क्या है आपको, वो आपको तीन सौ तीन, Hindustan zinc three three zero three point और वेदांता की बात करें तो दो सौ साठ पॉइंट थ्री ये हुआ पे आउट रेशियो जी, पे आउट रेशियो वेदांता छियालीस परसेंट इसकी डिविडेंड यील्ड, डिविडेंड यील्ड जो है पैंतालीस पॉइंट छः परसेंट है। और आप अब हम बात करेंगे थोड़ा सा हट के इससे, तो आइए देखते हैं कि क्या करना है, क्यों फेल होगा। और दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं niftybank जो बंद हुआ था, niftybank बंद हुआ था कहाँ पे, आपको भी मालूम होगा कहाँ बंद होगा, कहाँ बंद हुआ होगा जी। ये बंद हुआ था तैंतालीस सात सौ तेईस पे। और मैंने बेस बना बता दिया, बाइंग प्राइस बता दिया, लेवल बता दिया खरीदारी और बिक्री का niftybank का। अब ये दोस्तों nifty50 की बात करें तो nifty50 बंद हुआ था कितना में, उन्नीस पाँच सौ, उन्नीस पाँच सौ में कितना बंद हुआ था, उन्नीस पाँच सौ बयालीस में। और इसकी भी हमने बात कर लिया आपको लेवल बाई और सेलिंग का। दूसरी तरफ आपको मैं बता दूं ये अमेरिकी stockmarket जी, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, इसका पूरा नाम क्या है, New York, New York, New York stock exchange. और न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में भारी गिरावट पूरे दुनिया के stockmarket में शुक्रवार को हुआ था और इसका असर भारतीय शेयर बाजार, पहले क्या था दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं, ये, ये पाँच साल पहले की स्थिति में बता रहा हूँ, पाँच साल में पूरा ये जो, ए, उसको क्या बोलेंगे, ट्रेंड, पहले क्या था कि अमेरिकी stockmarket जो है आपको कम गिरते थे और हम ज़्यादा गिरते थे। अभी क्या है कि उनका स्थिति जो है बेरोज़गारी और फेड और, और महंगाई की जो स्थिति है वो इंडिया से बहुत ज़्यादा है और ज़्यादा हो रहा है। और जिसके चलते दूसरी बात की उनकी जो फेड और जो इंटरेस्ट रेट है वो भी बढ़ रहा है। दूसरी बात कि सिर्फ डॉलर छापते गए, डॉलर छापते गए और डॉलर छापते छापते वो स्थिति हुई कि कितना डॉलर छापोगे। अब पूरी दुनिया में जो रुपये की जो रेशियो मैं बता बता रहा हूँ दोस्तों, पच्चीस साल का इतिहास में अभी जो स्थिति है भारतीय रुपया बहुत मजबूत हुआ है उसकी अपेक्षा। भले आपको बढ़ रहा है, जिस स्थिति में बढ़ता था वो अब नहीं बढ़ रहा है, तो अभी भी तिरासी रुपये के आसपास है, लेकिन जिस हिसाब से बढ़ रहा था उस समय तो ये डेढ़ सौ के पार हो जाता था, जैसे कि पाकिस्तान का हो गया हाल। तो वो पाकिस्तान के बाद छोड़ दीजिए, तो उसका तो क्या कोई ने अमेरिकी stockmarket, तो ये न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की बात कर ली आपको, तो ये, ये गिरते, ये लोग गिरते जा, गिरते कम थे, हम ज़्यादा गिरते थे। और अगर ये बढ़ते बढ़ते ज़्यादा थे तो हम कम बढ़ते थे, मतलब ऊपर की तरफ। लेकिन अब क्या है, ये ज़्यादा गिर रहे हैं, हम कम गिर रहे हैं। ये ज़्यादा गिर रहे हैं तो हम कम गिर रहे हैं, और ये कम बढ़ रहे हैं तो हम इनसे ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो इसीलिए ज़्यादा इसको डिफेक्ट नहीं। अभी देख लीजिए ना कितना हम गिरे थे, आप यहाँ खुद देखिए ना। सपोज ये निफ्टी, nifty50 की बात है, हम कितना गिरे, प्रत्यक्षम किम प्रमाण देखिए ना दोस्त, ये हम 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 zero point five, zero point four two percentage में आते हैं, zero point, zero point four two percent गिरे शुक्रवार को। ये कितना गिरे देखिए साफ, फिफ्टी परसेंट का डिफरेंस है, one point zero five zero two percent गिरे। अब आपको एक, एक चीज़ और दिखाते हैं, डाउ जोन्स की बात करते हैं, नहीं नेस्डैक की बात करते हैं। यह देखिए ये भी, ये भी डेढ़ परसेंट के आसपास गिरे, हम कितना गिरे zero point, zero point four, four two percent. और ये पूरे ये पच्चीस साल का इतिहास देखेंगे तो आपको आएगा कि पाँच साल में क्या स्थिति चेंज हुआ है। और अभी और दिखाते हैं डाउ जोन्स की बात दिखाते हैं, डाउ जोन्स नैस्डैक की बात हो गई। ये देखिए डाउ जोन्स, डाउ जोन्स कितना गिरा, ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स परसेंट। अगर हम बैंक की बात करेंगे तो आपको पता चलेगा, ये है हमारा बैंक, हम कितना गिरे, मात्र zero point zero zero point one percent भी नहीं, zero point zero seven percent. इससे पता चलता है कि भारतीय stockmarket कितनी मजबूत है दोस्तों। तो घबराने की बात नहीं है, एनालिसिस MBA VK Singh की फेल नहीं होगी, जो हमने कह दिया वही होगा और ये होकर रहेगा। चलिए दोस्तों, सभी दोस्तों को आज नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं और माता रानी आपकी सभी परिवार को स्वस्थ रखें, हम यही ईश्वर से कामना करते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। लाइक कर दिए दोस्तों। इसके बाद वीडियो आएगा, वही वीडियो आएगा कि स्प्रिट और बेवरेज वाली जो वीडियो थी अभी कंप्लीट हुआ है और लोड हुआ, वो वीडियो जरूर देखिएगा। बहुत आपको तीन महीने के लिए स्टेटमेंट का बहुत बड़ा बेनिफिट मिलेगा और सभी स्टॉक बम्पर कमाई करके देंगे। वो वीडियो जरूर देखिए। रेडी है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। देखिए कल का stockmarket कैसा होगा।